आप सोचिए, आपको नोट बंदी में खड़ा किया, सब खड़े थे आप, ऐसी धूप में आप बैंक के साम में खड़े थे, प्रधान मंत्री ने कहा काले धन के खिलाब लड़ाई है, मैं आप से पूछना चाहता हूँ, अगर काले धन के खिलाब लड़ाई थी, तो उस ला माँ पे, नहीं, उस लाइन में ये माताए बैने थी, किसान थे, मजदूर थे, चोटे दुकानदार थे, बगर हिंदुस्तान के चोड, काले धन वाले नहीं थे, तो कैसे काले धन के लाई, किस प्रकार के काले धन के लाई, मैं आपको समझाता हूँ, आपके जेब में से ल लाखों करोर रुपे निकाला और इन चोरों के बैंक अकाउंट में डाला, अब मैं आपको बताता हूँ, कॉंग्रेस पार्टी क्या करने जा रही है, एते हासिक काम, निया ही हो जिना, पाँच महीने पहले मैंने कॉंग्रेस पार्टी के एकॉनोमेस को बुलाया, उनसे ए जानना चाहता हूँ, कॉंग्रेस पार्टी के एकॉनोमिस से जानना चाहता हूँ, थिंक टैक से जानना चाहता हूँ, अगर मैं हिंदुस्तान के 20 प्रतिशत सबसे गरीब लोगों के बैंक अकाउंट में, इन माताओं बैनों के बैंक अकाउंट में पैसा डालना चाहूँ इन युवाओं के bank account में डालना चाहूं तो मैं बिना अर्थ विवस्ता को नश्ट किये कितना पैसा डाल सकता हूँ और मैंने उनसे कहा देखिए लंबा वाशन नहीं सुनने देने मैंने थेरी नहीं सुननी कितार नहीं पड़नी आप कुछ एक number देना कितने रुपे हम हिंदुस्तान के 20% गरीब लोगों के bank account में डाल सकते कुछी दिन पहले मेरे पास आए कागस पे नंबर लिखा 72,000 मैंने उनसे पुछा ही क्या 72,000 72,000 रुपे 72,000 रुपे ठीक है मतलब 10 साल के 15 साल के 6 महीने के और 72,000 रुपे कितने लोगों को कहते हैं साल के 72,000 रुपे कितने लोगों को पांच करोर परिवारों को आप सोचिए Congress Party के सरकार 2019 में चुनाव जीतते ही नियाई योजना लाईगी नियाई योजना 25 करोर लोगों को 25 करोर लोगों को 5 करोर परिवारों को सीधा बैंक अकाउंट में हर महीने 6,000 रुपे डालेगी साल के 72,000 रुपे और भाई और बैनों भाई और बैनों 25 साल के 3,60,000 रुपे पाँच करोर परिवारों को अच्छा यहां पे बहुत सारे पुर्षा हैं बहुत सारे पुर्षा हैं भाई तकार यहां बहुत सारे पुर्षा हैं इलाई भी आई हैं मैं पुर्षों को गुस्टानी करना चाहता हूं मगर मैं आपको सीधा बता रहा हूं कि पैसा महिलाओं के बैंक अकाउंट में जाएगा आख उनसे पैसा ले लेना वो मेरी मेरी जिम्हेदारी दाए का गार में पैसा पहुचाने की है मैं उड़े पूरी कर दूँगा मगर मैं पांच करोर महिलाओं के बैंक अकाउंट में पांच साल के अंदर तीन लाख साथ हजार करोर रुपे अब आप मुझे पूछोंगे नहीं सुनों अभी मैंने पूरी बात रखी अभी तो मैंने आधी बात रखी है पिर आप पूछोंगे भाईया देखो आपने कहा कि पांच साल में तीन लाख साथ हजार रुपे तो ये कब तक चलेगा पांच साल चलेगा कितना चलेगा कब तक चलेगा आपको बताता हूं हमने निर्दे लिया है कि हिंदुस्त में जिसकी भी आमदनी 12,000 रुपे प्रति महीना से कम है उसकी आमदनी हम 12,000 रुपे प्रति महीना तक पहुचा देंगे और जैसे ही उसकी आमदनी 12,000 रुपे से कम होगी उसको नियाय यूजना का पैसा मिलेगा जब तक नहीं सुनिये जब तक उसकी आमदनी 12,000 रुपे से कम की होगी तब तक उसके बैंक अकाउंट में 6,000 रुपए महीनिया का जाएगा मतलब यह है यह है गरीबी पर सर्जिकल स्ट्राइक बात समझाई गरीबी पर सर्जिकल स्ट्राइक एक जटका मारेंगे नियाय योजना हिंदुस्तान से गरीबी को मिटा देगी पिछले पाथ सालों पिछले पाथ सालों युवाओ पिछले पाथ सालों नरेंद्र मोदी जी ने नरेंद्र मोदी ने गरीबों पर सर्जिकल स्ट्राइक किया है हम गरीबी पर सर्जिकल स्ट्राइक करना चाहते है अब यहां पर मुझे बहुत सारी युगा बित रहे हैं अब आप मुझे पूछोगे आप मुझे पूछोगे देखो आपने bank account पर पैसा रहने की बात की मगर हमारे लिए सबसे ज़रूरी चीज रोजगार है रोजगार सबसे ज़रूरी नरेंद मोदी ने रोजगार में दिया अब मैं आपको बताता हूँ आपके लिए जब नरेंदर मोधी जी ने नोट बंदी की गबर सिंट टैक्स लागू किया तो आपके जेव में से उन्होंने पैसा निकाला आपको याद होगा आप बैंक पे बैंक में आपने अपना पैसा रखा नरेंदर मोधी जी ने हिंदुस्तान के अर्विवस्ता से पैसा निकाला अने लंबाने के जेव में ड़ला जैसे ही आपका पैसा आपके जेव से निकला आपने माल खरीदना बंद कर दिया पहले आप टीशर्ट करीदे थे शर्ट केप खरीदे थे पैन करीते थे, जूदे करीते थे, सेलफोन करीते थे जैसे ही आपके जेब से पैसा निकला आप ने खरीदना बंद किया जैसे ही आपने खरीदना बंद किया वैसे ही हिंदुस्तान की फैक्टरियों ने माल बनाना बंद किया जैसे ही आप प Coming जैसे ह हंदुस्तान की फैक्ट्रियों युवाओं और माल बंद पुर्ट किया, विशे ही फैक्ट्रियों ॐ युवाओं को आप जैसे लगरिकों को खा मैं आपकी यहां कोई जरूत नही है, नोट बंदि हो गई, आपके जै में पैसा नही है, आप कुछ ख जाकर रहेगी अब निया योजना सीधा आपके बैंक अकाउंट पैसा डाले जैसे ही आपके जेड में पैसा आएगा आप माल खरीबना शुरू करोगे कोई टीशर्ट खरी देगा कोई पैंट खरी देगा कोई सारी खरी देगी कोई जूता कोई साबन कोई टूथ पेस माल बनाना को शुरू करेंगे जैसे हिंदुस्तान की फैक्ट्रियां माल बनाना शुरू करेंगे वैसे हिंदुस्तान की फैक्ट्रियां देश के करोड़ों युवाव को रोजगा देना शुरू करेंगे तो नियाई योजना सिर्फ गरीदों के जेब में पैसा डालना नहीं है नियाई योजना हिंदुस्तान की अर्थ्वेवस्ता को जम्प स्टार्ट करने का तरीका है जैसे ट्रक के एंजिन में पेट्रोल डाला जाता है और कोई चावी गुमाई जाती है वैसे ही नियाई ये आखरो और मिर्यों कर प्सक्राइब सौच ही अब धेए अब मज़े की बात सुनिये अब हplat चाए हमने के इसानों की बात करना चाहिए यहां बहुत चारे किसानि मेरी सोचती मेरी सोचती कि मैं चावे मियरी में इसे में वह भी बात गो फूपार्क कर आँग आ पची ल ते अलग अलग खाने, टमाटो केचप का उमाट हमुद crbt करator में तरभ कर रहे हैं। अचार बनाने की फेक्ट्री, अलो के चिपस बनाने की फेक्ट्री मिंट की फेक्ट्री पचास अलग अलग कार खाने। मैं यहां लाना चाहता था, मेरी कोशिश थी कि में आपके खेट के बिल्कुल पास सालोन के खेट के बिल्कुल पास फैक्टरी का जाल बिचा रही मैंने सोचा था मैंने सोचा था कि सालोन का जो किसान है वो जाके अपना माल सीधा फैक्टरी में बेचे का जैसे ही वो माल तक बेचेगा उसे सही दाम मिलेगा और उसका माल सिर्फ यहां मार्केट में नहीं जाये था सिर्फ मंदी में नहीं बिखेगा पूरी दुनिया में सालोन के किसान का माल बिखता मेरी पूरी प्लैनिंग थी नरेंद्र मोधी जी ने फूट पार्क बाबा रामदेव को दिया बाबा रामदेव जी ने कंपनी बना दी मगर आप से सालोन से अमेटी से नरेंद्र मोधी जी ने फूट पार्क भी चोरी किया 50 अलग अलग कार खाने मैं आपको बताना चाहता हूँ मैं आपको बताना चाहता हूं देखिए। 50 कार्थाने चोरी किये न। कॉंग्लोस पार्टी के सरकार आएगी पर 100 कार्थानों का फूट पार्था यहां बनाओ और और जो भी आप हुगाते हो क्या हो गाते हो भी आप यहां पर आलू आलू गाते हो फूट पार्क में आलू के चिप्स बनाने का कार खाना लगे हैं और यहांगे किसान डायरे लिजा के अपना आलू सही दान के लिए फैक्टरी में बेचेगी और फिर वो अमरीका का प्रेजिडेंट है ना डॉनल्ड ट किसानों के लिए और सालोन क्या है मैं उससे करूंगा यूपी में जगे आके देखो आके देखो यह सपना था मेरा और उस सपने को चौकित्दार ने पाँच साल के लिए नश्ट किया है पाँच साल आपके परवाद किये हैं तो अब अन्यमने महने फ्रेस्टों में किसानों के लिए और सालोन के किसानों के लिए दो निड़ने लिए हैं इतिहासिक ऐसा काम किसी सरकार ने हिंदुस्तान में आज तक नहीं किया प्रेजन नमोदी कर्जमा भी बात करता है एक रुपिया उसमें किसानों का कर्जमा आप नहीं किया है मैं आपको बताता हूं किसानों का काम कैसी किया जाता है हर साल हिंदुस्ताइक का बजट बनता है आप देखते होगे टीवी पे इस बार प्यूज गोएल ने बजट बना रखा 2019 में एक बजट नहीं बनेगा दो बजट बनेंगे दो बजट बनेंगे एक एक बजट बनेगा नैशनल बजट दूसरा बच्ट बनेगा किसान का बजट और सालों के किसान को मेटी रवेबरेली उत्तर प्रदेश के किसान को बाकी हिंदुस्तान की किसान को साल की शुरुआत में हम बता देंगे इस साल आपके लिए आपकी सरकार क्या करेंगी MSP इतनी बढ़ाई जाएगी इतने फूट प्रोसेसिंग कार खाने लगेंगे इतनी स्टॉरिज की फसिलिटी बनेगी मुआपसा आपको इतना मिलेगा MSP आपकी इतनी बढ़ाईगी पूरा अपूरा साल की शुरुआत में हम बता देंगे दूद का दूद पाने का पाने हो जाएगा सालोन के किसानों को पता लग जाएगा कि हिंदुस्तान की सरकार उनके लिए क्या करने जाएगा अब और सुनिए अब और सुनिए और ये सालोन के किसानों के लिए एतिहासिक निन्ने है हिला देगा आपको आपने देखा होगा विजय मालियत युआ गालेक Rare शोरीざ गरसाल और उजी हो जोते हैं और क्विजय पालिया जे अधने खाहिए लंड़न साई आगालेशने मेरा व्हक्ति अलागीर्श कावशन चाथ हैं परइवयन अच्छा एस ल्फन लाके ने कृते हो जास लिएव जासरे है बापीस जाख आप अच्छा सलोन का किसान अगर 20,000 रुपे लेता है कर्जा वापस नहीं करता है तो बाहर होता है अंदर होता है अंदर होता है ना जेल जाता है तो मैं आपको बताता हूँ 2019 में हमने निंदे लिया है जैसे चुना होगा हमारी सरकार बनेगी हिंदुस्तान का कोई भी किसान सालोन का कोई भी किसान कर्जा ना लोटाने के लिए जेल में नहीं जा सकतेगा कर लो जो करना है मुझे फरक नी पड़ता नरेम निमोदी अगर आप अने लंबानी की सरकार चलाना चाहते हैं आप उनकी सरकार चला मुझे कोई फरक नी पड़ता मगर मैं किसानों की मजदूरों की महिलाओं की माताओं की छोटे दुकांदारों की सरका चला हूँ और जो जोटीदार जी। जो आपने सालां की जंता से चोडी किया अच्यार रिल्वेलाइन किस चोडी की नान क्या उसका नरेंडमोी। जो इस चोडीडार ने सालां की जंता से तुरी किया। जो इस चोकिदार ने आपसे किया मैं उसका दुगना दुगना आपके ले करने वाला हूँ और जो आपके रेलवे लाइन है जो आपने मानवी थी जो हम जिसका पैसा हमने सेंचन किया जो नरेंद्र मोधी जी ने आपसे छीना मैं आपको गैरंटी करना उसके इच से वो रेलवे लाइन बनेगी और मैं यहाँ आपसे जूट बोलने नहीं आया हूँ मैं पन्रा लाग का वाइदा नहीं करने वाला हूँ मैंने आपको कहा तीन लाग साथ हजार रुपे दिये जा सकते हैं मैं गैरंटी करके देने वाला हूँ मैंने आपसे कहा कि किसानों की मदद करेंगे बजट बनाके किसानों की मदद करेंगे उनकी रक्षा करेंगे किसान करजे के लिए जेल नहीं जा पाएगा मैं करूँगा मैंने आपसे कहा कि नियाई योजना से युवां को रोजगार मिलेगा मैं वो करके दिखाऊँ मगर मगर नियाई योजना काफी नहीं है युवां को और देना है मैं आपको यहां से एक और गैरंटी देता हूँ दो करोड युवां के बात नहीं करूँगा मगर 22,00,000 सरकारी नौक्रियां हैं 22,00,000 सरकारी नौक्रियां नरेंदर मोदी ने खाली रखे हैं क्यों अनितम्बानी की मदद करने के लिए मैहुल चौक्सी मीरव मोदी की मदद करने के लिए मैं आपको इस टेज से गैरंटी करता हूँ बाइस लात नौकरियों को मैं एक साल के अंदर भार के आपको दिलवा देगी अब हनी रुभू पार्ट है जाओ ये शुरुवात है दस लात दस लात युवाओं को पंचायतों में रोजगार दिया जा सकता है और जो हमारे हमारी जो पुरानी मंडिरगा की योजना थी पहले सौ दिन देते थे थे ना अब एक सौप चार्ज दिन देंगे आखरी बाद मैंने महिलाओं से कहा कि आपको हम न्याई योजनों पैसा आपके बैंक अकार्ण मिटा लेंगे मैं आपसे दो दो चीज और कहना च लोक सब विदान सबार राज्यत सबाह में महिलाओं के लिए 33 परतिशद रेजर्वेशन हम करके दिखाएंगे आपके चेहरें हम विदान सबार राज्यत सबालों में हम مहिलाओं के लिए हिंदुस्तान की सरकारمن ने 33% रेरिजवेशन सरकारी नौप्रियों में हम महिलाओं को देने जा रहे हैं है तो यह हम आपके लिए करना चाहते हैं सलोन की जंटा से कहना चाहता हूं आपके साथ देश के साथ अन्याय हुआ है कि सादों के साथ अन्याय हुआ उनका करदमाप नहीं हुआ युवाओं के साथ अन्याय हुआ उनको रोज़गार नहीं मिला 45 साल से सबसे ज़ादा बेरोज़गारी आज 27,000 युवा 24 गंटे में हिंदुस्तान में रोज़गार खोटे हैं नरेंदर मोदी की देट मगर सालोन के साथ भी अन्याय हुआ है आपसे चीना und food mark आपसे चीना चोरी पर अमेर्फी की जनते से की है और अमेर्टी की जनता को Congress Party की सरकार सिरंब नियाय नहीं देगी सिर्फ नियाय उजळणा नहीं देगी सिर्फ किसानों की मदद नहीं करेंगी मगर सेप्रेट, अलैधा सालोन की जंता, तिलोई की जंता बागी हमेंथी, रायबरेली की जंता की डायरेक्ट मदद करेंगी ये मेरी गैरेंटी है भाई और मैंनो आप मत भूलिए आप मत बूलिए कि 5 साल पहले, ये चोकीदार यहां आया था, और इस चोकीदार ने अब सबसे वायदा गिया था, आप सबसे इसने कहा था, कि मैं 2 कुरोड यहां करो दोड़ गार दूंगा, आप सबसे इस चोकीदार ने कहा था, कि 15 लाग रुपे बैंक अकांट में डालू आप सबसे चौकिदार ने कहा था किसानों का मैं कर्जा माफ करूँगा अब आप देखिए मध्य प्रदेश राजिस्तान चप्तिस गर करना तक तंजाव इन सब स्केट्स में चुना में मैंने बोला हमारी सरकार आईगी दस दिन नहीं लगेंगे दो दिन के अंदर किसानों क कर्जा माफ होगा देखिए दस दिन का वाइड़ दिया था दो दिन में मैंने करके दिखा दिया मध्य प्रदेश राजिस्तान में दो दिन के अंदर सब के सब किसानों का कर्जा माफ होगे तो आप आप याद रखिए कि इस चौकिदार ने यहां इस जमीन पर आकर आपसे जूट बोला अभी आप याद वापस आएंगे आप इन से पूछना तीस हजार करोर रुपे आपने अली नंबानी को क्यों दिये हिंदुस्तान की एर फॉर्स से आपने पैसा चोरी करके उस चोर को क्यों दिया नरेंद्र मोदी जी उस चोर ने आपको किया दिया आप देश को बताईए आप सालोन की जन्ता को बताईए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाज गर्मी में आये मेरी बात सुनने इतनक प्यारा को जो देते हो धन्यवाज नमस्का जेह कर बहुत बहुत नमस्का रखना थे जीज़ाई